Harsh Vardhan Tripathi, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, ये बात कितनी स्वाभाविक लग रही है? एक तो आपकी टिप्पणी होगी, लेकिन ये बात क्यों खटक नहीं रही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने सम्मेलन में राजनीतिक प्रस्ताव जहां पास होना है, उनका एक नीति निर्देशन का सत्र है, वहां वो विपक्ष के इस गठबंधन को लेकर क्यों टिप्पणी कर रहे हैं? जबकि ये आप गिना सकते हैं, मैं मैं गिना सकता हूं, अगर आप या बीजेपी न गिनाए, मैं गिना सकता हूं क्या क्या चीजें हैं जो वो अपनी उपलब्धियों के तौर पर गिना सकते हैं। बहुत कुछ है, चिंता की बात भी है इस वक्त, लेकिन क्या सबसे बड़ी चिंता, जैसे जैसे इस वक्त सापरा जी कह रहे हैं कि हिंदू वोट बैंक, धारा 370 और राम मंदिर का जिक्र नहीं हुआ, मुझे आश्चर्य हो रहा है कि यह सवाल सापरा जी को क्यों उठाना चाहिए। लेकिन उसी तरह क्या इस बात पे आश्चर्य नहीं होना चाहिए कि नरेंद्र मोदी जी विपक्ष के गठबंधन की चिंता कर रहे हैं कि वहां का नेतृत्व है या नहीं है? नहीं है तो अच्छी बात है ना।
देखिए आलोक जी, जो सापरा साहब ने किया वो बहुत अपने हिसाब से रणनीतिक तौर पर बहुत ठीक काम किया है और उनको इस वक्त यही बात करनी है, उनको हिंदू की बात करनी है, उनको 370 याद करना है, उनको राम मंदिर याद करना है और रणनीतिक तौर पर ये ठीक है, क्योंकि बार बार मैं जिसको एक बात कह रहा हूं कि हिंदू राजनीति का वैक्यूम खोजने की कोशिश में पार्टियां लगी हुई हैं, तो उनकी तरफ से ठीक है। लेकिन जो मूल सवाल है कि नरेंद्र मोदी वो बात क्यों नहीं कर रहे हैं जो मुद्दे लगातार उठते हैं या जिस पर वो बात कर सकते हैं। मुझे लगता है कि एक यहाँ ये स्ट्रेटजिक डिफरेंस है दोनों में, जो भारतीय जनता पार्टी जो नरेंद्र मोदी अमित शाह करते हैं और जो कांग्रेस और विपक्ष करता है। जब कांग्रेस और विपक्ष की जो पूरी रणनीति होती है, आप उसको देखिए कि वो मीडिया, इंटेलेक्चुअल या इस तरह के लोग जब पुश करते हैं और वो ये कहते हैं कि पब्लिक ये कह रही है क्या विपक्ष को ऐसे मूव करना चाहिए, तो उस तरह से विपक्ष मूव करता हुआ दिखता है, उसमें कांग्रेस पार्टी भी है। लेकिन जब मीडिया, इंटेलेक्चुअल या जनरल डिबेट कहती है कि क्या इस मुद्दे पर नरेंद्र मोदी बोलेंगे प्रधानमंत्री के तौर पर, भारतीय जनता पार्टी बोलेगी, तो वो उस मुद्दे पर नहीं बोल रहे होते हैं और अचानक किसी ऐसे समय पर बोल रहे होते हैं जब उसकी उम्मीद नहीं होती। तो मुझे लगता है ये स्ट्रेटेजिक डिफरेंस है और चूंकि पिछले चार साल में उन्होंने आजमाया होगा, या हम कह लें कि सोलह साल में आजमाया होगा, जो मुख्यमंत्री गुजरात के रहते वहां भी और यहां अभिनेता के तौर पर। लेकिन एक चीज जरूर है, जो बड़ा सवाल है, जो विपक्षी कह रहे थे कि अगर 2019 में भारतीय जनता पार्टी आ गई तो विपक्ष के लिए जगह नहीं मिलेगी, भारतीय जनता पार्टी के लोगों को यह भरोसा शायद नहीं है और उसी भरोसे को कायम रखने के लिए भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह लगातार ये बात कर रहे हैं कि हम छोटी पंचायत से लेकर बड़ी पंचायत तक पहुंचेंगे और अगले 50 साल तक वहां रहेंगे। तो मुझे लगता है कि ये कोशिश, ये बयान, ये और किसी के लिए नहीं है, अपने कैडर और अपने वर्कर को वो बताने के लिए है कि देखो विपक्ष तो इस बात से डर रहा है, लेकिन आप लोगों का कॉन्फिडेंस पूरा नहीं हो।